आज का वीडियो है ये biochemistry से रिलेटेड है और biochemistry टेस्ट में ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि हमें dilution कैसे बनाना है, किस टाइम पे बनाना चाहिए या कौन से ऐसे टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं जिसके लिए dilution की ज़रूरत पड़ती है, ये बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि हमें कितना रिएजेंट लेना है और कितना सैंपल लेना है। तो इस वीडियो में सारा क्लियर करने वाला हूँ, तो ध्यान से मेरी बातों को सुनना, कुछ मिस मत करना, नहीं तो बाद में आप लोग कमेंट करके पूछते हो कि ये वैल्यू कहाँ से आया। तो ऐसा मत करना इस वीडियो में, क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करो और जो लोग पहले से आए हैं वो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करते रहो। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, dilution बनाने की ज़रूरत कब पड़ती है, यानी कि जब हम कोई ऐसा टेस्ट परफॉर्म करते हैं और जिसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अगर हाई आ रहा है तो उस कंडीशन में हमें dilution बनाने की ज़रूरत पड़ती है। या कुछ कंडीशन ऐसे आते हैं जहाँ पर हमारे पास सैंपल कम रिसीव हुआ है और हमको टेस्ट परफॉर्म करना है, तो हम रिजल्ट कैसे देंगे। तो हमें dilution से ये होता है कि कम रिएजेंट, कम सैंपल में हम dilution से रिजल्ट ले सकते हैं। या कभी-कभी जो मशीन होता है वो हमारा जो रिजल्ट होता है वो कैलकुलेट नहीं कर पाता है, यानी कि किसी मशीन की अगर क्षमता मान लो कि 500 माइक्रोलीटर कैलकुलेट करने की हो और उस सैंपल का जो रीडिंग है वो काफ़ी हाई आ रहा है, तो उसको कैसे करोगे। तो उसके लिए हमें ये होता है कि जो सैंपल का जो लेवल है उसको कम कर देंगे और रिएजेंट का लेवल है उसको हाई कर देंगे, जिससे कि कैलकुलेशन हो जाएगा। और जितने के dilution से आप कैलकुलेट कर रहे हो उसके फैक्टर से मल्टीप्लाई करके हम रिजल्ट देते हैं। अब यहाँ पर फैक्टर का मतलब क्या हुआ दोस्तों, कि अगर वन इस टू फाइव का अगर हम dilution बना रहे हैं तो उसमें जो फैक्टर होगा वो फाइव होगा। अगर हम वन इस टू टेन का dilution बना रहे हैं तो उसमें जो फैक्टर होगा वो टेन होगा। या वन इस टू ट्वेंटी का अगर dilution बना रहे हैं तो उसमें जो फैक्टर होगा वो ट्वेंटी होगा। और जो भी वैल्यू देगा मशीन उस फैक्टर से हमको मल्टीप्लाई करना है, यानी कि वन इस टू फाइव से अगर हम कोई टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं और उस परफॉर्म से अगर टेस्ट का वैल्यू अगर आ रहा है पाँच, तो हम उसको पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी five multiply five equal to twenty five उस पेशेंट का वैल्यू होगा जो भी टेस्ट का होगा। तो इस तरह से हम उसका फैक्टर यूज करते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ dilution एक्चुअली हम बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले आप लोग देख लीजिए, अगर वन टू फाइव का अगर dilution बनाना हो दोस्तों, तो हम उसके लिए क्या करते हैं कि कोई भी चीज़ पाँच पार्ट्स हैं तो उसको हम डिवाइड करेंगे वन इस टू फोर पार्ट्स में। तो एक पार्ट्स हो जाएगा उसका सैंपल का और फोर पार्ट्स हो जाएगा उसका रिएजेंट का। या आप एन एस का भी यूज कर सकते हो। एन एस यहाँ पे इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आप कोई टेस्ट परफॉर्म कर रहे हो तो उसके लिए रिएजेंट लगता है, लेकिन अगर यूरिन में माइक्रो एल्बुमिन या प्रोटीन अगर यूज करो तो वहाँ पे हम एन एस से dilution करते हैं उसको, इसलिए वहाँ पे आप एन एस यूज कर सकते हो। तो उसको टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको पता चल जाएगा कितना हमको रिएजेंट लेना है और कितना हमको सैंपल लेना है। जैसे कि वन इस टू फाइव में आप देख सकते हो, यानी कि टेन माइक्रो सैंपल लेना है और फोर्टी माइक्रो रिएजेंट लेना है। नहीं तो अगर आपके पास अगर और ज़्यादा आप बढ़ाना चाहते हो सैंपल के लेवल को, तो वहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, या माइक्रो में आप कर लो प्रोसेस, या एम एल में भी आप कर सकते हो, सेम वही रहेगा। तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा four micro four microlitre sample हंड्रेड माइक्रोलीटर सैंपल और चार सौ माइक्रोलीटर रिएजेंट। अगर हमको वन इस टू टेन का अगर dilution बनाना हो तो सेम वही होगा दोस्तों, यानी कि एक पार्ट्स हम सैंपल का लेंगे और नाइन पार्ट्स हम रिएजेंट का लेंगे। और हम ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम रिएजेंट में सैंपल कितना यूज करना चाहते हैं। अगर टेन माइक्रोलीटर सैंपल यूज करना चाहते हैं तो आप टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको यहाँ पर रिजल्ट मिल जाएगा कि हमें टेन पार्ट्स यानी कि टेन माइक्रोलीटर हमको रिएजेंट यूज करना है, सैंपल यूज करना है और नाइन्टी माइक्रो हमको रिएजेंट यूज करना है। या अगर आप और ज़्यादा लेवल बढ़ाना चाहते हो तो आप यहाँ पर इसे मल्टीप्लाई कर सकते हो हंड्रेड से, यानी कि हंड्रेड माइक्रोलीटर हमको सैंपल लेना है और नाइन नौ सौ माइक्रोलीटर हमको रिएजेंट का यूज करना है। तो ये बहुत ईजी तरीका होता है, जितने का भी आप dilution बनाओगे उतने से आप मल्टीप्लाई कर दो, आप कितने का सैंपल ले रहे हो तो आपको पता चल जाएगा सैंपल कितना लेना है और रिएजेंट कितना लेना है। तो दोस्तों अगर यहाँ पे देखोगे, अगर हमें वन इस टू ट्वेंटी का अगर dilution बनाना हो तो हम कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए हमको करना क्या पड़ेगा, वन पार्ट सैंपल का लेंगे और नाइनटीन पार्ट्स यानी कि उन्नीस पार्ट्स हम रिएजेंट निकालेंगे। तो अगर हम टेन माइक्रोलीटर अगर सैंपल यूज करना चाहते हैं तो उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो आप देखोगे टेन माइक्रोलीटर आपको मिलेगा, यहाँ पे सैंपल लेना है और एक सौ नब्बे माइक्रोलीटर हमको रिएजेंट लेना है। या अगर आप ट्वेंटी माइक्रोलीटर अगर सैंपल यूज करना चाहते हैं वन टू ट्वेंटी के dilution से, तो ट्वेंटी माइक्रोलीटर अगर सैंपल हो गए तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दो, तो यानी कि ट्वेंटी माइक्रोलीटर सैंपल और तीन सौ अस्सी माइक्रोलीटर रिएजेंट। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब कभी भी हम डब्ल्यू बी सी मैनुअल अगर कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ पे वन इस टू ट्वेंटी का dilution यूज करते हैं, और वन इस टू का ट्वेंटी का dilution यूज करते हैं तो हमको वहाँ पे ट्वेंटी माइक्रोलीटर हमको होल ब्लड लेना पड़ता है और तीन सौ अस्सी माइक्रोलीटर हमको वहाँ पे W B C dilution fluid लेना पड़ता है। ये काफ़ी सारे लोगों को याद होगा जो लोग manual W B C test perform करते होंगे या किए होंगे, तो वहाँ पे वन इस टू ट्वेंटी का ही dilution यूज किया जाता है दोस्तों। तो ये उस तरह से हो जाता है, ठीक। अभी हम बात करेंगे वन इस टू फिफ्टी फिफ्टी का dilution. यहाँ पे मैं बता दूँ वन इस टू फिफ्टी का dilution कब यूज करना पड़ता है, यानी कि दोस्तों अगर हमारे पास कोई ऐसे टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं और उस टेस्ट में जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, ठीक, या हमारा जो मशीन है वो मशीन वैल्यू को रीड नहीं कर पा रहा है, तो वहाँ पे वन इस टू फिफ्टी का dilution कर, करते हैं, क्योंकि हायर dilution की तरफ हम जाते हैं तो वहाँ पे हम सैंपल का जो लेवल है वो इतना कम कर देंगे और जो रिएजेंट है वो इतना ज़्यादा कर कर देंगे, जिसकी वजह से कि जो मशीन होगा वो रीडिंग को कैलकुलेट कर पाए और कैलकुलेट करने पाए से उतने के फैक्टर से हम मल्टीप्लाई करेंगे। यानी कि अगर वन टू फिफ्टी का dilution हम बना रहे हैं, अब मान लीजिए सपोजली अगर मान लो आप किसी मशीन का अगर, जैसे मैं पहले बताया था कैलकुलेट करने की क्षमता अगर 500 माइक्रोलीटर तक है, कोई टेस्ट हम परफॉर्म किए लेकिन उसका 500 से ज़्यादा आ रहा है वैल्यू, तो मशीन उसको कैलकुलेट नहीं कर पाएगा, तो वहाँ पे हम dilution का यूज करते हैं। तो अगर हम वन टू फिफ्टी का dilution वहाँ पर बनाते हैं तो अगर वहाँ पे आप देखोगे उस मशीन ने जो वैल्यू दिया, अगर उसने अगर 10 या 15 भी दिया तो उससे हम 50 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको एक्चुअली में रिजल्ट मिल जाएगा कि हाँ प्रेजेंट टाइम उस पेशेंट का रिजल्ट कितना है। तो इसलिए हायर dilution उस टाइम पर हमको करना पड़ता है। तो वन इस टू फिफ्टी का dilution करने के लिए हमको वन पार्ट्स हमको लेना पड़ेगा सैंपल का और फोर्टी नाइन पार्ट्स हमको लेना पड़ेगा रिएजेंट का। लेकिन ये आपको ऊपर डिपेंड करता है आप कितना रिएजेंट यूज करना चाहते हो, यानी कि अगर कम से कम आप रिएजेंट, रिएजेंट यूज करना चाहते हो, आपके पास क्वांटिटी बहुत कम है लैब में प्रोसेस करने के लिए, तो वहाँ पे ये लगा ये फार्मूला आप यूज कर सकते हो। तो पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव माइक्रोलीटर आपको लेना पड़ेगा सैंपल और टू फोर्टी फाइव माइक्रो लेना पड़ेगा आपको रिएजेंट। या आप यहाँ पे दूसरा भी ऑप्शन देख सकते हो, अगर आपके पास थोड़ा सा सैंपल और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो तो वहाँ पर आप टेन से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि टेन माइक्रोलीटर अगर आप सैंपल यूज करना चाहते हो तो मल्टीप्लाई करोगे आप वहाँ पे, तो आपको ये देखने को मिल जाएगा कि हमको टेन माइक्रोलीटर लेना पड़ेगा सैंपल और फोर नाइन्टी माइक्रोलीटर लेना पड़ेगा रिएजेंट या एन एस लेना पड़ेगा। तो ये भी वन इस टू फिफ्टी का ही dilution होगा। या आप थोड़ा सा और सैंपल यूज करना चाहते हो, यानी कि वन इस टू फिफ्टी के dilution में अगर आप ट्वेंटी माइक्रोलीटर अगर आप सैंपल यूज करना चाहते हो तो उसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको कितना रिएजेंट यूज करना है और कितना आपको सैंपल यूज करना है। तो अगर ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो आप देखोगे ट्वेंटी माइक्रोलीटर आपको सैंपल लेना है और थ्री एट्टी माइक्रोलीटर आपको रिएजेंट या एन एस, जिससे भी आप परफॉर्म करना चाहते हो, ये सब लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये बहुत ही ईजी तरीका है दोस्तों। और जो भी वैल्यू आएगा, ध्यान से सुनना, जो भी वैल्यू आएगा जितने के भी dilution से उतने से मल्टीप्लाई करके हमको रिजल्ट देना है। ये नहीं कि जो वैल्यू आए वही दे देना है, तो फिर रिजल्ट गलत हो जाएगा। जैसे अगर वन इस टू ट्वेंटी के dilution से अगर आप बना रहे हो किसी पेशेंट का और रिएजेंट, अ, अ, जो भी वैल्यू आ रहा है तो उतने मल्टीप्लाई ट्वेंटी आपको करना पड़ेगा। यानी कि अगर कोई टेस्ट परफॉर्म करते हो आप और उसका दस रीडिंग आया तो दस मल्टीप्लाई ट्वेंटी आपको करोगे तो वहाँ पे एक्चुअली में जो रिजल्ट होगा वो टू हंड्रेड होगा। ये हमेशा याद रखना, वरना गलती करोगे आप यहाँ पे और सारा रिजल्ट खराब हो जाएगा। या वन इस टू फिफ्टी का अगर करते हो तो जो भी वैल्यू आएगा उसको फिफ्टी से मल्टीप्लाई करके रिजल्ट देना पड़ेगा, क्योंकि हमारा फिफ्टी, हमारा जो फैक्टर होगा वह dilution के ऊपर डिपेंड करता है कितने का आप dilution बनाए हो। या वन इस टू फाइव का अगर dilution बनाए हो तो जो भी रिजल्ट आएगा वो मल्टीप्लाई फाइव करना पड़ेगा आपको। तो ये सारे वैल्यू होते हैं दोस्तों। तो इस तरह से हमें dilution का यूज करना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, ऐसे ही प्यार बनाए रखो। ऐसे ही और भी नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहेगी इस चैनल के माध्यम से।